भक्त जनों हम आज आप सबको प्रथम पूजियत विग्न हरता श्री गणेश जी महाराज की पावन कथा सुनाने जा रहे हैं किस प्रकार गणेश जी महाराज का जनम हुआ और किस प्रकार वे तीनों लोकों में प्रथम पुज्य वने वह सब कथा हम आज आप सबको सुनाएंगे तो आईए इस पावन कथा को भाव पुरुवक्ष्रवन करते हैं तो प्रेम से बोलिए भक्तों भगवान श्री गणेश जी महाराजी की जै हो गणपती जी की पावन गाथा भक्तों मैं है आज सुनाता सुनो सबी दे करे के जाँ होगा सदा सदा कल्या हो पाप श्राप सब मिट जाएगा कथा भाव से जो गाएगा दया करेंगे दया निखा देंगे मन चाहा वरता भक्त जनो वैसे तो श्री गणेश जी महाराज के जन्म की कथा भिन भिन पुराणों में अलग अलग प्रकार की मिलती है परन्तु जो कथा सबसे अधिक प्रचलित है वो है शिव पुराण की वही कथा मैं आप सब के समक्ष रखने जा रहा हम तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराज की जै हो एक बार की सुनो कहानी करती थी असनान भवानी पहुचे गए शंकर भगवान पूरा नहीं हुआ असनान हो इस प्रकार से रोज रोज ही आ जाता कोई ना कोई गोरा माने की आमी चान एक ही चाहिये पहरे दान भक्त जनो एक बार की बात है माता गौरा ने अपने मन में विचार किया कि द्वारे की पहरेदारी के लिए एक ऐसा पहरेदार चाहिए जो जब तक मेरा असनान पुर्ण ना हो बिना मेरी आग्या के किसी को भी अंदर आने ना दे जो मेरे पुतेक आदेशों का अपना प्रथम धर्म और कर्तब्य समझ कर पालन करे यही सोचकर माता गवरा ने अपने शरीर पर लगे हल्दी को हटा कर उसके भुटन से एक सुंदर सा बालक को बना दिया तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराजे की जै हो उठकर बालक सम्मुख आया मागोरा को शीश जुपाया बूला क्या है मेरा ना बतलाओ मा तेरा का हो मा बोली जाओ द्वारे पड़े कोई भी ना आ जाए भी तर इगल पती तुम्हारा दा पहरे का पर ना देर का भक्त जनो माता गोरा के चर्णों में साधर शीश जुपा कर बाल गणेश द्वारे पर पहरेदार बनकर खड़े हो गए माता गोरा निश्चिन्त होकर अस्नान करने चली गए और उसी समय माता जी से मिलने भगवान शंकर पहुँश गए तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराजी की जै ओ शिवजी जैसे बढ़े हैं अंदर रोका गणपती ने द्वारे पर बोले हैं तब बाल गणेश आगे वर जित अंदी कवेश ओ शिव बोले तू कहां से आया किसने तुझे यहां बैठाया वालक दनिक मुझे पहचान मैं हूँ आहां काल भगवान भग्त जनों जब गणेश जी महराज ने इस प्रकार से सुना तो वे बोले कि है श्रिमान आप चाहे जो भी हो बिना अनुमती के अंदर प्रवेश कदापी नहीं कर सकते सुनते ही भगवान शंकर का नेत्र क्रोध से लाल लाल हो गया पहले तो उन्होंने नंदी भिंगी आदी सभी गणों को बालक गणेश को हटाने के लिए बुलाया परन्तु जब सभी उस छोटे से बालक के आगे अपनी सारी शक्ती लगा कर हार गए तो सुएम भगवान महाकाल ने अपने अमोग अस्त त्रिशूल को उठा लिया और फिर क्या क्या हुआ आगे सुनिये तो प्रेम से बोलिये भगतों श्री गणेश जी महाराज की जय होने लगा है यूध भयंकर लगे हारे में भोले शंकर तिरती शूल से किया प्रहार मैं चाचा हूँ देशी आहा का हो लगात शूल गले में जाकर धड़ से अलग हो गया है माहो राको हो जीततकार उठा लिया दो दी मेला भगत जनों माता गवरा ने गणेश जी के धर को अपनी गोदी में उठा लिया और रोने लगी परन्तु जब उनको पता चला कि उनके पुत्र को जान बुज कर मारा गया है तो उन्होंने अत्यंत भेंकर रूप धारण कर लिया स्रिष्टी को महा विनाश से बचाने के लिए भगवान शंकर ने बक्षी राज गडूर को बुलाया और बोले हे गडूर उत्तर दिशा की ओर जाओ और जो भी मा अपने बच्चे की तरप पीठ करके सोई हो उस बच्चे के मा का सिर शिग्र अति शिग्र काट कर लेकर आगे से लिए तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराज की जैर हो गडूर एक हां ठीकों पाए उसका ही सिर वेले आए शिमन लगा दिया सिर आज जीवित हो बैठे गणे आज हो मा गोरा का मन हर शाया बाल गणेश को गोद उठाया पीनों लोक हुआ खुशकार बोली के जैर गणेश लार भक्त जनो माता गोरा ने गणेश जी को अपनी गोदी में उठा लिया समस्त देवता फूलों की वर्षा करने लगे और भगवान शंकर अनेका नेका शिर्वाद देने लगे एक बार भगवान शंकर ने यह घोशना कर दी कि जो भी प्रित्वी की परिकर्मा करके सबसे पहले आएगा उसे मैं समस्त लोकों में प्रथम पुझ बना दूँगा यह सुनते ही समस्त देवता अपने अपने वाहनों सहित प्रित्वी की परिकर्मा करने चल पड़े फिर क्या हुआ आगे सुनने तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराज की जै हो गणपती जी के मन में आया शिब गोरा को शीशे जुकाया करके प्रादक्षिना फिरती बोले गणपती परंप्रभी हो मेरे सब कुछ नात आप ही आपस बढ़ कर नहीं है कुछ भी सुने कर के शंकर भगवान दिये प्रधम जद में अस्तान भगवान शंकर ने पुत्र गणेश की बुधिमता और निशल भावना को देखकर गणेश को समस्त लोगों में प्रथम भुज्य बना दिया और आशिरवाद दिया कि जो भी अपने किसी भी मंगल कारी में तुम्हारा प्रथम आवाहन करेगा उसका समस्त कारी निर्विग्न बिना किसी रुकावट के संपन्न होगा तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराजी की जै हो एक दंत है विग्न बिनाशक संकट हारी बूध प्रकाशक जो दीन का जबताना पूरा होता है सब का ओ शीष मुकुट गल माला सोहे मंगल मैं स्वरूप मन मोहे चार भूजा धारी प्रतनेश इनको पूजे सेश सुधेश भक्त जनों श्री गणेश जी महाराज के नाम अनन्त है और प्रतेक नाम समस्त मंगलों को प्रदान करने वाला है ये समस्त सिध्यों के एक मात्र मूल स्थान है इनका स्वरूप परम मंगल मैं है देवी देवता सिध मुनी जन सब इनके चरण कमल का नित निरंतर ध्यान करते रहते हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों श्री गणेश जी महाराज के जै हो जोगीन का ध्यान लगावे वेद पुराण सदायस गावे मही माईने की अपरम पार सच्चा है इनका गर्भार हो सानन्द अमीत सदाही शीश जुकाता है इनको ही कथा सुने जो बन मेधार वो जाए वह भब से कार भक्त जनो श्री गणेश जी महाराज के इन मंगल में कथाओं को जो भी प्रेम पुर्वक कहे अथवा सुनेगा उसके समस्त मनोरत निर्विग्न संपन हो जाएंगे श्री गणेश जी महाराज अपने भक्तों पर सदा सरवदा अपनी कृपा बरसाते रहते हैं एक बार प्रेम से बोलिये भक्तों गौरी नंदन श्री गणेश जी महाराज की जय ओन्दन श्री गणेश गणपते नमो नमह शुसिधि विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपते नमो नमह श्री सिधि विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपति बपा मो नमह ओन्दन गणपते नमो नमह श्री सिधि विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपति बपा मो नमह ओंगंगणपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः ओंगंगणपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः ओंगंगणपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगणपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः ओंगंगंगणपते नमो नमः ओंगंगंगणपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंगंपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपते नमो नमः ओंगंगंगंगंपते नमो नमः शुसिल्धी विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपते नमो नमः ओंगंगणपते नमो नमः शुसिद्धी विनायक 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 नमो नमः ओंगंगंगणपते नमो नमः शुसिद्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंपते नमो नमः शुसिद्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंगंपते नमो नमो नमः शुसिद्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंपते नमो नमः शुसिद्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंपते नमो नमो नमः शुसिद्धी विनायक नमो नमः ओंगंगंगंपते नमो नमो नमः ओंगंगणपते नमो नमः शुसिंधि विनायक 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 नमो नमः ओंगंगंगणपते नमो नमः ओंगंगणपते नमो नमः शुसिंधि विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बपामोरिया ओंगं गणपत ये नमो नमः तेस्थि विनायक नमो नमः अश्ट विनायक नमो नमः गणपति बपामोरिया ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओंगंगणपते नमो नमह शुसिल्धी विनायक नमो नमह अष्ट विनायक नमो नमह गणपती बापा मोर्या ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया ओं गंगणपतये नमो नमः, शिसिद्धि विनायक नमो नमः, अश्ट विनायक नमो नमः, गणपति बपामोरिया